हेलो दोस्तों, मैं अंकिता Santoshi ias में आप सभी का स्वागत करती हूँ। घटना चक्र की सीरीज़ में आज जो हमारा टॉपिक है वो है संविधान का स्रोत। भारत का संविधान एक गृहीत संविधान कहा जाता है। तो आज हम ये पढ़ेंगे कि कौन सा प्रावधान किस देश से ग्रहण किया गया है। चलिए आते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है। तो उद्देशिका का विचार कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है यूएसए के संविधान से। लेकिन जो इसकी भाषा है, भाषा ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ठीक है। अच्छा, कनाडा के संविधान से क्या लिया गया है? चलो बताओ, कनाडा के संविधान से क्या-क्या लिया गया है? जो कनाडा का संविधान है यहाँ से लिया गया है सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र में निहित होना, केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन। अच्छा, ये उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन ये किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 143। ठीक है, चलो। और फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है? तो फ्रांस के संविधान से लिया गया है समान भाईचारा, समान भाईचारा और ये मतलब समान भाईचारा मतलब क्या? स्वतंत्रता, समता और बंधुता का जो आदर्श है वो फ्रांस के संविधान से लिया गया है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो कौन सर्वोच्च है? संविधान। पता है, जब ऐसा मतलब ये प्रश्न आता है तो कंफ्यूजन हो जाता है। संसद, आप संसद तो नहीं करेंगे, धर्म भी नहीं करेंगे, लेकिन माइंड में दो ऑप्शन रहते हैं, एक रहता सर्वोच्च न्यायालय और एक रहता संविधान। कभी-कभी ऐसा लगता है कि जो मतलब कोई भी निर्णय आता है तो वो सर्वोच्च न्यायालय का आता है, तो फिर हम लोगों को ये लगता है कि सर्वोच्च न्यायालय ही सर्वोच्च है, लेकिन ऐसा नहीं है। संविधान सर्वोच्च है। कारण क्यों है? क्योंकि जो सर्वोच्च न्यायालय है ना, वो संविधान के दायरे में आकर के अपने कार्यप्रणाली का निष्पादन करता है। ठीक है, चलो हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना निम्नांकित देश के संविधान से ली गई है। तो किस संविधान से ली गई है? वो है यूएसए या संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक, चलो नेक्स्ट बात करेंगे। चलो आज हम बात कर लेते हैं इसमें ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या-क्या लिया गया है। जो ऑस्ट्रेलिया का संविधान है, अभी मैंने पढ़ा था, जो उद्देशिका की भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। समवर्ती सूची है वो भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही ली गई है, ठीक है। चलो बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ के समान रूप से पाया जाता है? तो क्या है वो? संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्च न्यायालय, ठीक। चलो बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? तो किस देश से संग जो है संबंधित है वो है कनाडा। देखो यहाँ पे ये जो है ना संघात्मक व्यवस्था, अगर ये क्वेश्चन है संघात्मक तंत्र, तो जो संघात्मक तंत्र है ना वो 1935, ठीक है, 1935 के एक्ट से लिया गया था। लेकिन जो संघात्मक व्यवस्था है, मतलब संघात्मक व्यवस्था का स्वरूप कैसा हो, सशक्त केंद्र हो, तो ये प्रावधान कनाडा से लिया गया है, ठीक है। आयरलैंड से लिया गया है नीति निदेशक तत्व, नीति निदेशक, एक सेकंड, नीति निदेशक तत्व है, डीपीएसपी लिख देते हैं, डीपीएसपी। संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या क्या पढ़ चुके हैं हम लोग? एक लिया गया है प्रस्तावना, और क्या पढ़ लिया है? न्यायिक पुनरावलोकन, उपराष्ट्रपति का पद और राष्ट्रपति पर महाभियोग। अच्छा, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है वो किस आर्टिकल के तहत लगता है? वो है आर्टिकल इकसठ। और यहाँ से एक प्रावधान और है, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको पद से हटाने की प्रक्रिया ना वो भी यूएसए से ही ली गई है, ठीक है। चलो अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है, तो कहाँ से वो प्राप्त किया गया है? ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से।
ठीक, अभी पढ़ा था ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची और प्रस्तावना की भाषा। अमेरिका के संविधान से प्रस्तावना लिया गया है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्याय न्यायिक पुनरावलोकन, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति का महाभियोग। ठीक है, चलो अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। जो हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश की देन है? तो ऑस्ट्रेलिया। इसको कई बार पढ़ चुके हैं। देखो हम बार बार इसलिए बोल रहे हैं ताकि आप लोगों को याद हो जाए। रीजन क्या है कि यूपीपीसीएस से संभवतः हर वर्ष या हर वर्ष नहीं तो एक दो साल के गैप में यहाँ से क्वेश्चन पूछता है और कंफ्यूजन इतनी ज़्यादा होती है कि याद नहीं होता, इसलिए बार बार बोल रहे हैं ताकि याद हो जाए, यहाँ से क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने समवर्ती सूची की संकल्पना उद्धृत की है। देखो ऑप्शन वही है, सिर्फ प्रश्न का स्वरूप बदल दिया गया है, इसलिए प्रीवियस ईयर के जब प्रश्न पत्र को हल करते हैं तो ये समझ में आ जाता कि क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। ऐसे तो साठ देशों का जो संविधान का प्रावधान है, लेकिन साठ देशों को आप याद नहीं कर सकते, तो सबसे आपकी जो पहली प्राथमिकता होनी चाहिए वो उन देशों को याद करना है जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछ रहे हैं, जैसे यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ब्रिटेन। ठीक है, सबसे पहले इनको याद करना, जब ये याद हो जाए तब आप अगले देशों पर जाएंगे। ठीक है, चलो कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। ठीक, याद हो गया यूएसए के संविधान से। फिर से बोल दूं क्या लिया गया है? प्रस्तावना, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायालयिक न्यायिक पुनरावलोकन, उपराष्ट्रपति का, राष्ट्रपति का महाभियोग। चलो अब हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? तो किस देश के संविधान पर आधारित है? आयरलैंड। यूपीपीसीएस के 15 से 20 साल का जब आप प्रश्न पत्र सॉल्व करेंगे तो कम से कम ये प्रश्न 10 से 10 से 12 बार पूछा गया है। स्वरूप थोड़ा चेंज हुआ है लेकिन ऑप्शन आपका, आंसर आपका यही होगा, इसलिए बहुत अच्छे से करना। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधानों से कुछ विशेषताओं को लिया गया है। किस देश को राज्य के नीति निर्देशक तत्व के निर्माण में योगदान है? इसको ज़्यादा रिपीट नहीं करेंगे, आयरलैंड। ठीक, चलो राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व देने में भारतीय संविधान निर्माता निम्नांकित उदाहरण से प्रभावित हुए थे। तो कहाँ से प्रभावित हुए थे? ये था आयरिश गणतंत्र। आयरिश गणतंत्र मतलब आयरलैंड का जो गणतांत्रिक व्यवस्था थी वहां से, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया से क्या है? समवर्ती सूची। देखो मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ याद हो जाए और प्लीज़ कोई गलत मत करके आना। समवर्ती सूची, प्रस्तावना की, प्रस्तावना की भाषा संयुक्त राज्य अमेरिका से, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति का महाभियोग, न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, प्रस्तावना, ठीक है। और कनाडा से क्या लिया गया था? सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति। देखो यहाँ पर जो राज्यपाल है ना, राज्यपाल का प्रावधान तो 1935 मतलब 1935 से था राज्यपाल का कार्यालय, लेकिन जो राज्यपाल की नियुक्ति होती है वो केंद्र करता है। और इसको याद कैसे रखेंगे? देखो जो जब हम लोग आंसर राइटिंग करते हैं, सशक्त केंद्र की स्थापना, मतलब सशक्त केंद्र कैसे दिखाते हैं कि मतलब हमारा जो केंद्र है वो सशक्त है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करता है, अखिल भारतीय सेवाएं, ये सारे पॉइंट आते हैं, ठीक। तो अखिल भारतीय सेवाएं इसमें नहीं है, बस बता रही हूँ, लेकिन जो राज्यपाल की नियुक्ति है वो केंद्र द्वारा होती है और करता कौन है? राष्ट्रपति, ठीक है। उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्यायालय निर्णयन, ये भी कनाडा के संविधान से लिया गया है। और वर्तमान में जो अपने संविधान है आर्टिकल 143 के अंतर्गत, ठीक। चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब ये है मैचिंग में, चलो बात करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। सूची एक को सूची दो से सुमेल कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे दिया गया है भारत के संविधान के लक्षण और किस देश से ग्रहित किए गए हैं। मूल अधिकार, शासन की संसदीय प्रणाली, आपात उपबंध, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ठीक। तो मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ए का दो, अब ये चला गया, ये चला गया, अब बचा क्या? ए और सी। इसके बाद फिर देखते हैं शासन की संसदीय प्रणाली। तो संसदीय प्रणाली कहाँ से ली गई है? Great Britain.
मतलब यूके। तो दो एक क्या होगा? सी। आपात उपबंध जर्मनी से, और डी हमारा क्या है? राज्य के नीति निदेशक तत्व तो आयरलैंड से। ठीक, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो आईएएस प्री उन्नीस सौ तिरानबे से इस टॉपिक से अब तक दो प्रश्न हम लोग हल कर चुके हैं, तो ये चैप्टर ना इम्पॉर्टेंट है, इसलिए मैं बार बार ऑप्शन को दोहरा रही हूँ ताकि याद रहे, गलत ना हो। ठीक, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिर से मैचिंग के लिए है। मौलिक अधिकार, अच्छा इसमें सॉरी इसमें दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है बताओ। मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका, राज्य के नीति निदेशक तत्व तो आयरलैंड, इसमें लिखा है केंद्र की अवशिष्ट शक्तियां ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया से नहीं है, ठीक, तो ये गलत होगा। यहाँ से क्या पढ़ा था? ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया से पढ़ा था समवर्ती सूची, ठीक है, और ये अवशिष्ट शक्तियां कनाडा की हैं। चलो एक सेकंड बस, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है फिर वो मैचिंग में दिया गया है। सूची एक का सूची दो से मेल कीजिए और दिए गए कूट में से सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। सूची एक है संवैधानिक प्रावधान और सूची दो में स्रोत दिया, तो मौलिक अधिकार अमेरिका, ठीक है, मौलिक अधिकार अमेरिका हो गया। देखो इसमें इतना क्लोज ऑप्शन दिए है ना कि एलिमिनेशन मेथड से एक बार में नहीं कर सकते। राज्य के नीति निदेशक तत्व कहाँ से है? आयरिश से है, तो चार के बाद तीन, तो ये गया और ये गया, ठीक है। उसके बाद मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडलीय सरकार, ब्रिटिश संविधान, ये होगा। चलो अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। विधि का शासन, बी है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, सी है राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित रखना, डी है विस्तृत उभयनिष्ठ सूची। तो जो विधि का शासन है वो कहाँ से लिया गया है? वो लिया गया है इंग्लैंड से। तो एक दो है, तो ये गया और ये गया, अब बचा क्या? बी और डी। तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये कहाँ की है? जापान की, ठीक।
तो दो तीन कहाँ है? डी। चलो ये भी देख लेते हैं। राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित कहाँ पे रखा गया है? कनाडा। और विस्तृत उभयनिष्ठ सूची ये है ऑस्ट्रेलिया। देखो यहाँ पर अभी तक जो प्रश्न बन रहे हैं वो मैचिंग के लिए ज़्यादा दे रहे हैं, तो अगर आपको दो तीन देशों का अच्छे से याद हो जाएगा ना तो ये प्रश्न आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इससे क्या है ना, बार बार ऐसे मैचिंग में दे रहे हैं ना तो रिवीजन भी हो जाएगा। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के मद को सूची दो जिस देश से अपनाया गया है के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हैं। पहला है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड। ये चला गया, ये चला गया। मूल अधिकार कहाँ से लिया गया है? मूल अधिकार आपका यूएसए से लिया गया है। तीन का पाँच। ठीक, अभी दोनों में बराबर की लड़ाई है, तीन और पाँच। संघ राज्य संबंधों की समवर्ती सूची, समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। तो आपका ऑप्शन क्या सही होगा? डी। और ये भारत राज्यों का संघ है तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है, ये कहाँ से लिया गया है? कनाडा से। मतलब संघात्मक व्यवस्था कहाँ से है? कनाडा से। ठीक, चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है, तो मौलिक कर्तव्यों का विचार कहाँ से लिया गया है? रूस। ठीक है, पूर्व सोवियत संघ के संविधान से। अच्छा, जो मौलिक कर्तव्य है ये मूल संविधान का भाग नहीं है, इसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पे जोड़ा गया था। ठीक है, और जो आर्टिकल है वो इक्यावन ए, और जो मूल कर्तव्य थे वो दस थे, और इसका जो ग्यारहवां है वो छियासवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा शिक्षा का प्रावधान जोड़ा गया है। और ग्यारहवां जो है ना, इसको लेकर के कई बार प्रश्न बना हुआ है, तो इसे याद रखना। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करेंगे। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है, सेम क्वेश्चन रिपीट है, रूस के पूर्व सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है। ठीक, चलो अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा हो गया है क्योंकि मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकन संविधान के मॉडल से लिया गया है। तो देखो ये गलत होगा, सिर्फ ऐसा नहीं है कि मौलिक अधिकार हमने अमेरिका के संविधान से ले लिया है तो इसलिए संविधान लंबा हो गया।
यहाँ पे व्याख्या नहीं कर रहा, सही स्टेटमेंट दोनों है लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहा है। ठीक, भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा हो गया है क्योंकि वो विभिन्न देशों के संविधान के अवलोकन के बाद बना है। ठीक, और भी रीजन है, सिर्फ एक ही रीजन नहीं है। चल बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा किस देश से ली गई है? या किस? संयुक्त राज्य अमेरिका। देखो बार बार वही प्रश्न पूछ रहा है, सिर्फ क्वेश्चन का जो लैंग्वेज है वो चेंज कर रहा है। ठीक, आप सबको अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, चल बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो वो किस देश से हुआ? अमेरिका। और अमेरिका से क्या क्या लिया गया था? प्रस्तावना, लिखित संविधान, राष्ट्रपति पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति का पद। ठीक, चलो बात करते हैं नेक्स्ट को, वो कंप्लीट हो गया। आप सबको क्लास कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा। आज मेरा स्वास्थ्य थोड़ा सा ख़राब था, इसलिए हो सकता है कि आवाज़ में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो, लेकिन फिर भी हमने सोचा कि परीक्षा पास में है तो क्लास को ब्रेक नहीं करते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। आप हमारा चैनल ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो घटना चक्र की सीरीज है वो सारी जितनी भी आठ पैटर्न में, छः पैटर्न में जो भी हैं सारी कंप्लीट करा दी जाएंगी। ठीक है, थैंक यू सो मच।